इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे कि अगर cumulative frequency दिया रहता है तो कैसे हम लोग frequency distribution table बनाएंगे मतलब frequency distribution table from a cumulative frequency distribution table ठीक है तो cumulative frequency मतलब जो frequency साम करते करते आते हैं वो तुम लोग 9 में पर चुके हो कि what is cumulative frequency तो cumulative frequency अगर दिया रहता है तो कैसे frequency distribution table बनाना है क्योंकि mean calculate करने के लिए हमको frequency चाहिए cumulative frequency नहीं तो frequency distribution table कैसे बनाएंगे वो हम देखने जा रहे हैं ठीक है तो यहाँ पर कोई इस cumulative frequency table में कोई class interval नहीं दिया गया है हम लोग को class interval भी भी बनाना है और frequency भी निकालना है तो frequency distribution table कल्कुलेट करने के लिए तो कैसे करते हैं देखो कि यहाँ पर दो तरिके का cumulative frequency distribution दिया रहता है जहाँ पर class interval नहीं रहता है एक है greater than और एक है less than पहले हम लोग greater than देखते हैं फिर हम लोग less than देखेंगे एक बात का ख्याल रखोगे कि जब greater than होगा तो greater मतलब क्या है बड़ा है तो समझो कि जहाँ से larger value है उस side से calculate करना परता है और जब less than होता है जहाँ पर छोटा है उस side से calculate करना परता है यह दिमाग में रखना greater than मतलब जहाँ से maximum value है वहाँ से calculate करोगे और जहाँ पर अगर less than होता है जहाँ से minimum value है वहाँ से calculate करोगे तो पहले हम लोग class interval बनाते हैं तो हम लोग देखोगे यहाँ पर table बना चुके है तो बनाएंगे यहाँ पर क्या क्या table का field रहेगा अब यहाँ पर फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीशन टेबिल में class interval रहेगा cumulative frequency class interval cumulative frequency frequency class mark and a5x है जो मिन बना ले के लिए चाहिए direct method मैं यहाँ पर यूज़ कर रहे हूं मुझे सिर्फ यह frequency distribution टेबिल कैसे बनाता है वो दिखाना है ठीक है पहले class interval लिख लो class interval क्या है 0 और greater than 0 10 और greater than 10 तो मैंने क्या भूल कि maximum value होगा greater than होगा तो maximum value से Höre moreGA गिंती करओगे तो पहले इस गिंती कर लेना कितना value है 1, 2, 3, 4, 5, 6 छी class interval होगा तो 1, 2, 3, 5, 6 interval होगा ठीक है तो पहले से काउंट कर लेना 1, 2, 3 , 4, 5, 6 ठीक है तुछ है आप देखो क्या है यहाँ पर जीरो और greater than zero तो 40 greater than 40 तो गेप कितना है 10 गेप है तो मैं यहां पर 10 गेप को भी 0 और 50 un derive very Old तो 50 और greater than 50 मतलब आएगा 60 से तो मैं एकदम last class interval दे रहे हूँ 50 से 60 ते तो 50 और greater than 50 उसके बतले हमने कहा लिखे 50 से 60 ते 40 और greater than 40 तो greater than 40 में 50 भी आता है पर 50 के लिए तो हम लोग अलग से class interval बना लिए तो इसलिए 40 और greater than 40 के class interval कहा लिखेंगे 40 50 30 और greater than 30 30 और greater than 30 greater than 30 मतलब 40 50 भी आ जाता है पर 40 और 50 के लिए तो हम लोग अलग से class interval लिख लिए तो इसके क्या लिख होगे 30 से 40 तब 20 और greater than 20 20 और greater than 20 मतलब 20 and greater than 20 मतलब 20 से 30 तक क्योंकि 30 में यहाँ पर हम लोगों का class interval है 10 और greater than 10 मतलब 10 से 20 तक जाएगा 0 and greater than 0 मतलब जाएगा 0 से 10 तक तो यह हुआ हम लोगों का class interval तो मैं फिर से बोल रहाँ ग्रेटर दिन मतलब maximum value जहां से class interval वहां से count करोगे तो वहां से class interval तो हो गया अब जो जो cumulative frequency हम लोग लिक लेते हैं यह तो cumulative frequency हैं मतलब descending order में आएगा और lesson में ascending order मतलब छोटा से बढ़ा होगा ठीक है अब कैसे frequency calculate करोगे मैं फिर से बोल रहा हूं नीचे से calculate करोगे तो 50 तो 60 तो 0 है 0 मतलब कोई students नहीं है तो 0 लिक तो यह किसका frequency distribution है marks and students ना 40 and 50 में कितना है दो students है तो 50 और 60 में 40 and 50 में है यह exclusive है ठीक है exclusive मतलब 50 यहां पर count नहीं होगा 50 नीचे में होगा ठीक है तो 40 and 40 and 2 है तो यहां पर भी 2 होगा 30 and 40 ठीक है 30 and 40 मतलब यह तो cumulative frequency मतलब 30 and greater than 30 है तो 30 and greater than 30 में 40 and 50 भी आ जाता है पर 40 तक तो 40 से जादा तो 2 आ गया तो 30 and 40 के जादा है यहां पर 11 है तो सिर्फ 40 के जादा 2 है तो सिर्फ 30 and 40 में कितना है मतलब marks मतलब जिसको 30 से जादा मिला वो 11 है तो 30 से जादा मिला मतलब जिसको 40 मिला 50 मिला उसको भी तो वो भी तो 30 से जादा है पर हम लोग पहले देख लिये थे कि 40 and 50 में दो नंबर दो students का आ गया तो बाकी कितनों का है 30 and 40 का मतलब 2 से इसको minus करके लिखोगे मैं यहाँ पर दिखा देती हूँ पर तुम लोग को को इसको show नहीं करना है ठीक है तुम लोग सिर्फ minus करके लिखोगे मतलब apart से lower तक minus करोगे इसलिए नीचे से जा रहे है ठीक है यहाँ पर देखो क्या है 20 and greater than 20 20 and greater than 20 मतलब यह आ रहा है हम लोगों का 30 मतलब यह पूरा 20 से जादा है पर 30 तक कितना है 11 तक है तो 30 तक तो 11 स्टूडेंट्स है तो बाकी और कितना बचा 20 and 30 के लिए कैसे आएगा 22 minus 11 मतलब 11 आएगा ठीक है मतलब नीचे में जितना value है उससे इसको minus करोगे 10 से 20 मतलब 10 से 20 मतलब 10 से जादा कितना के मिला cumulative frequency 36 मतलब 10 से 20 में 10 and greater than 10 वो है 36 greater than 10 मतलब क्या है 20 से भी जादा आ जाएगा पर 20 से जादा कितना है 22 तो है तो सिर्फ 20 से 10 से 20 तक कितने को आएगा तो वो हम लोग को लेंगे 36 से जितना बाकी का 20 से वो minus कर देंगे तो 22 तो कितना होगा 14 अब बाकी क्या बचा 0 and greater than 0 तो 0 and greater than 0 सेम है as usual वो कितना है 40 है 40 मतलब 0 से जादा 40 को मिला पर 36 को तो 10 से जादा मिला तो सिर्फ 0 और 10 इंटर्विल का है 0 and 10 तो सिर्फ 0 and 10 में कितना को आया 36 मतलब 4 तो यह हुआ हम लोगों का frequency ठीक है तो maximum greater than के लिए हम लोग नीचे से minus करते करते जाएंगे तो minus किसको करोगे जिस class का frequency निकालोगे जिस class interval का उसके नीचे वाला class से उसको minus करोगे अब class mark क्या है class mark है तो इसका mean value तो class mark मैंने क्या बूली थी कि यहाँ पे जितना gap है class mark भी उतना gap होता है मतलब 10 तर 10 तर 10 तर gap से glass mark जाएगा ठीक है अब a फाई एक साई निकालोगे अब हम लोगों का mean मतलब x बार इकूल्स टू क्या होता है summation of a5 x i summation of a5 तो इसका summation of a5 x i यह तुम लोग निकालोगे और मैं नहीं कर रही हूं और summation a5 मतलब इसका इसको plus करोगे इसको जो जो frequency निकला ठीक है तो इसको plus करो देखो तो क्या आता है 9, 2, 11, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 0, 2, 3, 4 मतलब summation of a5 होगा 40 तो 40 क्या होगा देखो maximum cumulative frequency यह सेम होगा इसको ध्यान रखो तब भी तो समझ जाओगे कि यह सही हुआ है ठीक है तो इस तरीके से greater than का cumulative frequency से हम लोग frequency distribution table बना के mean निकल सकते हैं यह तुम लोग बनाओगे यह तो तुम लोग को आता है अब हम लोग देखेंगे कि less than कैसे बनाओगे तो less than का टेबिल हम लोग जब बनाओगे तो जो small है उससे हम लोग count करेंगे तो पहले क्या लिखोगे पहले लिखोगे class interval फिर लिखोगे cumulative frequency फिर लिखोगे frequency फिर x i a5 x i तो cumulative frequency देखो gap 10, 20, 30, 40 है मतलब 10 ही है तो less than 10 मतलब कि कहा से कहा तक जाओगे 0 से 10 तक एक interval फिर होगा less than 20 तो 10 तो यहाँ पे गए तो less than 20 मतलब 10 से 20 less than 30 मतलब 20 से 30 less than 40 मतलब 40 से sorry 30 से 40 less than 40 less than 50 मतलब 40 से 50 तो यहां का जो upper limit है यहां का lower limit है और less than 60 मतलब 50 से 60 cumulative frequency लिख लो 7, 70, 40, 90, 96, 100 आप कहा से जाओगे उपट से नीचे ठीक है तो फास्ट वाला तो 0 से 10 तो 7 हो गया second है 10 से 20 ठीक है 10 से 20 मतलब less than 20 तो cumulative frequency मतलब less than 20 यह तो हम लोग frequency के लिए class interval को यह से चुने ठीक है तो less than 20 के आँसे आया तो less than 20 marks जो है class तो होँआ पे 10 तो 7 तक क्या है तो 10 और 20 के बीच में कितना रहा 17 से 7 को माइनस करो कितना हुआ 10 ठीक है अब 20 से 30 तो 20 से 30 होगा कितना 20 मतलब less than 30 तो 30 में तो 20 तक तो 17 तक गया तो बाकी कितना बचा कैसे निकालोगे 40 से 17 माइनस करोगे 23 ठीक है फिर हुआ less than 40 मतलब 90 तो less than 40 में 30 तक 40 गया तो बाकी कितना बचेगा 90 से 40 मतलब 50 फिर less than 50 96 है तो 96 में से 40 तो 90 तक गया तो यहाँ पे क्या होगा 96 90 मतलब 6 और less than 60 मतलब 100 100 मतलब 50 तक तो 96 गया तो बाकी 50 और 60 से कितना बचा 100 माइनस 96 4 तो यह हुआ हम लोगों का frequency 7, 10, 23, 56, 4 ठीक है अब एक साई एक साई क्या है इसका मीड वैलू तो मीड वैलू निकालो 0 से यहां तक 5, 15, 25, 35, 45, 55 अब समेशन आफ एक साई निकालोगे यह तुम लोग बनाऊगे अब समेशन आफ एक साई है हम लोग देखते हैं क्या एगा 7 मतलब frequency का साई 7, 3, 10, 6, 16, 2, 20, 0, 2, 5, 7, 8, 9, 10, 100 देखो समेशन आफ एक साई मतलब frequency का साम क्या होगा cumulative frequency का maximum frequency greater than भे भी less than भे भी यहां पे तो अगर यह प्लास करके cumulative frequency का maximum frequency आएगा तब समझोगे की frequency निकालना ठीक हुआ अब बाकि तो है x-bar इकोल स्टू लेश देन होगा तो छोटा से start करोगे उपर से नीचे और greater than होगा तो नीचे से उपर, माइनस करते करते जाओगे इससे एक class का cumulative frequency से अगले class का cumulative frequency को minus करते करते जाओगे greater than से उपर class का frequency से नीचे class का frequency minus करते जाओगे ठीक है यहाँ पर उपर class से नीचे class और less than में नीचे class से उपर class ठीक है वो समझ जहीं जाओगे कि कहां से किसको obviously जो larger है उससे smaller को minus करोगे तेकर? वके